Hello everyone, welcome back. आज तीन बड़ी ताज़ा खबरें हैं। वेल, शायद ताज़ा तो उतनी नहीं है, लेकिन तीन बड़ी खबरें हैं जिसके बारे में ज़रूर हम बात करेंगे। सबसे पहले इंडिया की अंडर 17 सैफ चैंपियनशिप विक्ट्री। जी हाँ, हमने एक बार फिर से सैफ चैंपियनशिप जीत ली है। और उसके बाद की जो दो खबरें हैं वो ज़्यादा दिलचस्प है, ज़्यादा मसालेदार है, because it it is about the two legacy clubs of Indian football, Mohun Bagan और ईस्ट बंगाल। मोहन बगान ने ट्रैक्टर के खिलाफ अपनी AFC 2 की मैच खेलने से मना कर दिया है। क्यों किया और उसके क्या इंप्लीकेशंस होंगे उसकी बात करेंगे। और ईस्ट बंगाल ने अपने मैनेजर को कर दिया है सैक, जो कि आप में से हर कोई शायद एक्सपेक्ट कर ही रहा होगा। तो सब चर-, सबकी चर्चा करेंगे, लेकिन, um, I have a request guys, अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। ओके, शुरुआत करते हैं इंडिया की सैफ अंडर 17 चैंपियनशिप विन। अ, हमारी फाइनल थी against Bangladesh. We were leading one nil for a long time and we were obviously clearly the better team, we were the best team in this SAFF championship. और एंड में जो है हमने दूसरा गोल भी मार लिया एंड टू नील एक कंफर्टेबल विक्ट्री यार आप कह सकते हो हमारी अंडर 17 टीम को यहाँ पर सैफ चैंपियनशिप में मिली। अब सैफ चैंपियनशिप के बारे में मैंने पिछले वीडियोस में भी बात करी है कि चाहे हमारी सीनियर टीम हो या हमारी अंडर 20 हो या अंडर 17 हो, यार ये टूर्नामेंट हमने मल्टीपल टाइम्स जीत लिया है। सीनियर टीम भी हमारी बहुत बार जीत चुकी है और अंडर 17 लेवल पर भी this is our sixth win of a SAFF championship. मतलब कि हमने 2013, 14, 19, 22, 23 और अब 24 में भी ये टूर्नामेंट जीत लिया। सो, देखिए, मैं नेगेटिव नहीं होना चाहता ये बोल के कि it doesn't matter, it matters, yes, morale high होता है टीम का, you can only beat who's in front of you. So ठीक है, हमने नेपाल को हराया, हमने बांग्लादेश को हराया, लेकिन guys let's be real here, और मैं एक बहुत ही प्रैग्मेटिक और, uh, ऑनेस्ट इंडियन फुटबॉल फैन हूं कि और कितने दिन तक यार नेपाल को हराना है, और कितने दिन तक हम बांग्लादेश को ही हराते रहेंगे, कितने दिन तक और, uh, you know Lebanon को हराते रहेंगे हम, राइट, श्रीलंका को हराते रहेंगे। ये इन टीम से हम ऑलरेडी बेटर ही, हमें ऑलरेडी अब मालूम है। You understand what I am saying? So ये जो मैचेस है इनको मैं तो पर्सनली एटलीस्ट, अगर हाँ हमने कभी जीता नहीं होता सैफ चैंपियनशिप तो मैं एक टाइम पे मानूं कि हाँ यार this is something new that we have done, जो शायद पे-, पहले हमें क्षमता नहीं थी करने की, वो अब हमने कर दिखाया, लेकिन ये पहले भी बहुत बार कर चुके हैं। सो अब इन मैचेस को मैं तो at least as practice matches ही लेता हूं, बिकॉज अंडर 20 टीम के साथ आपको पता है क्या हुआ है। कल के वीडियो में मैंने डिटेल में बात करी उसके बारे में कि कैसे यार इतना इजी ड्रॉ होने के बावजूद भी एशियन कप के क्वालिफायर्स में वो क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं एशियन कप के लिए, राइट। सो क्या फायदा सैफ चैंपियनशिप जीत के, क्या फायदा इंटरकॉन्टिनेंटल कप जीतते, कितने बार जीतते रहेंगे, राइट। सो अब इन्होंने जो जीता है अंडर 17 टीम ने हमारे, चलो तालियां बजनी चाहिए उनके लिए, बहुत बढ़िया है। लेकिन अगले महीने से जो वो एएफसी एशियन कप के क्वालिफायर्स खेलने वाले हैं, वहाँ पर जो है वो तजुर्बा उनका दिखना चाहिए, वहाँ पर वो रियल टेस्ट होगा। जब हम क्वालिटी ऑपोजिशन के अगेंस्ट खेलेंगे, when a lot is at stake, when a place in the AFC Asian Cup is at stake, तब समझ में आएगा, तब होगा भाई दूध का दूध और पानी का पानी, ठीक है। So a good victory for India, लेकिन I am not gonna get too ahead of myself at least this time, and neither should you as an Indian football fan, because ये कोई इतना बड़ा टेस्ट नहीं था हमारे लिए, हम पहले भी कर चुके हैं। ओके, अब बात करते हैं मोहन बगान की कि एग्जैक्टली ये मसला क्या है, उसकी पहले बात करते हैं। देखिए, आपको पता है मोहन बगान एएफसी, जो पहले एएफसी एशिया एएफसी कप होता था, वो अब एएफसी टू कर दिया है इन्होंने, मतलब कि एक चैंपियंस लीग है and then this is the second tier of Asia's most premier club competition. तो उसमें हम खेल रहे हैं कतर के अल वखरा के खिलाफ। हमारे ग्रुप में जो बाकी टीम्स है वो बता रहा हूं आपको। ईरान के ट्रैक्टर हैं and then of course Tajikistan की रावशन है, जिनके खिलाफ हम ऑलरेडी एक मैच खेल चुके हैं सॉल्ट लेक स्टेडियम में कुछ दो हफ्तों पहले, जहां पर हमने नील नील ड्रॉ करा था, राइट। तो हमारी जो सेकेंड मैच है एएफसी टू में, that was against, that was suppose to be against this team called Tractor, जो कि ईरानियन टीम है, और हमारी ये जो मैच थी वो अवे थी on second of October Mohun Bagan की। अब मोहन बगान के जो प्लेयर्स हैं, 35 प्लेयर्स इंक्लूडिंग फॉरेन प्लेयर्स और इंडियन प्लेयर्स, सबने मिलके एक साइन करके एक रिक्वेस्ट या डॉक्यूमेंट ही कह लो आप, मैनेजमेंट को भेज दी मोहन बगान के हाल ही में, सेइंग that Iran में फिलहाल जो चल रहा है, जो तनाव का माहौल है ईरान के और इसराइल के बीच, और अभी फिलहाल उनके एक लीडर है who was apparently assassinated also, तो उस सब के चलते उस देश में जो है काफी ज्यादा टेंशन का माहौल है, पॉलिटिकली काफी ज्यादा अनरेस्ट है, तो उस ऐसे उसके चलते हम सेफ नहीं फील कर रहे हैं वहां जाकर खेलने के लिए, राइट। तो ये प्लेयर्स की रिक्वेस्ट है, और ऑफ कोर्स ये आप मतलब सर्टेनली यार एज एन इंडियन मैं ये बोल सकता हूं that it's, it's very, uh, it's justified और ये लॉजिकल है जो प्लेयर्स का जो फियर है एक तरह से, क्योंकि ultimately they are human beings and football जान से तो बढ़कर है नहीं। So from their perspective they felt like भाई बहुत अनसेफ है ये हमारे लिए, और उन्होंने मोहन बगान के मैनेजमेंट तक वो न्यूज़ पहुंचा दी कि हाँ यार हमें तो ऐसा लग रहा है। एंड मोहन बगान के मैनेजमेंट ने एक्शन भी ली सेइंग that भाई प्लेयर्स की सेफ्टी कम्स फर्स्ट ऑलवेज, तो हम ये मैच अभी फिलहाल नहीं खेल सकते। एंड उन्होंने एएफसी को जो है उन्होंने कहा कि आप ये मैच प्लीज रीशेड्यूल कर दीजिए, मतलब कहीं किसी और वेन्यू पे हम किसी और टाइम पे ये मैच खेल सकते हैं, ये फिक्सचर तो because of course हमें, हमें, अ, हर टीम के अगेंस्ट होम एंड अवे तो खेलना ही है, तो ये मैच सिर्फ अगर रीशेड्यूल हो जाए तो बढ़िया हो जाएगा। तो उसके ऊपर एएफसी की तरफ से अब तक I don't think कुछ रिस्पॉन्स आया है, लेकिन हाँ don't be surprised अगर एएफसी की तरफ से एक बैन भी मिले, because see ultimately guys the reality is that until and unless AFC जो जिनकी कंपटीशन ये है, जो कि ये कंपटीशन चलाती है, वो उन्होंने जब तक ये मैच अगर कैंसिल नहीं किया, तब तक अगर टीम कह रही है कि हम बैकआउट कर रहे हैं तो एएफसी की तरफ से आपको फाइन भी जरूर लग सकती है। एंड I am sure कि मोहन बगान का जो मैनेजमेंट है they are very well aware of that, लेकिन yet they have prioritized the players safety. So मेरे ख्याल से यार गुड मूव, मतलब I would say it's the right thing to do. Players की सेफ्टी भाई सबसे ज्यादा जरूरी है, बाकी फुटबॉल फुटबॉल तो चलता रहेगा, राइट। सो ये सीन है, जैसे ही इसके ऊपर भी अपडेट आती है हम उसके ऊपर भी जरूर चर्चा करेंगे। अगर एएफसी की तरफ से जो रिस्पॉन्स आता है, which is now imminent, it's expected in maybe today और the next couple of days, right, because the match was scheduled for second of October. तो मैं अभी फर्स्ट को वीडियो बना रहा हूँ, तो कल की ही मैच है मतलब, so there will be some statement from AFC soon. Okay, अब बात करते हैं तीसरी और आखिरी चीज की, which is East Bengal sacking Carles Cuadrat. Guys, ये मैंने दो दिन पहले जो वीडियो बनाई थी उसके उसमें ही मैंने कहा था दैट यार ये तो अब हो, मतलब it it was the most obvious thing that East Bengal could have done, क्योंकि बहुत ही बेकार स्टार्ट इस सीजन के लिए। और खास करके जब आप देखिए, जब अगर हैदराबाद एफसी तीनों मैचेस हारे हैं ना अपने आईएसएल के पहले तीन मैचेस, तो वो आप एक्सपेक्टेड है एक तरह से कह सकते हो, because उन्होंने लास्ट टाइम भी लास्ट फिनिश किया एंड उनको आप, आपको आप जानते हो कि वो बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल प्रेशर के अंडर भी है, तो उनके पास शायद बढ़िया प्लेयर खरीदने के भी पैसे नहीं है, वो सब चीज़ें चल रही है। तो उनका जो हाल है वो आप एक तरह से एक्सपेक्ट कर सकते हो कि उनके जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स है उसका रिफ्लेक्शन है of where they are in the table, which is they are thirteenth right now, and I don't see that changing any time soon. लेकिन ईस्ट बंगाल जैसे क्लब के लिए जिन्होंने प्लेयर्स में काफ़ी इन्वेस्ट करा है, जिन्होंने ऑलमोस्ट छः लाख रुपए खर्च किए हैं दो प्लेयर्स के ऊपर, केवल दो प्लेयर्स के ऊपर, जीक्सन सिंह और अनवर अली। जी हाँ, 2.5 crore for Anwar and 3.8 crore for Jeakson Singh. और उसके अलावा भी बहुत सारे प्लेयर्स यार, um, uh, uh, they've got, uh, Diamantakos from Kerala Blasters, उसके बाद, um, ऑफ कोर्स मा-, uh, मादी तलाल जो कि पंजाब एफसी के प्ले मेकर है, उनको भी लेके आए। तो इंडियन फॉरेन साइनिंग्स यार उनके भरपूर रहे हैं and they really have no business losing all three of their first ISL games, और समहाउ वो चीज हुई है, so which is why Carles Cuadrat has gotten the sack. अब वो पिछले सीजन से है यहाँ पर एंड, uh, 12 साल के लिए एक तरह से आपको क्रेडिट देना पड़ेगा जहां पे ड्यू है। 12 साल से ईस्ट बंगाल एक भी ट्रॉफी नहीं जीती थी, तो ही ended that, uh, with, uh, the Super Cup win which was earlier this year, मतलब पिछले सीजन वो जीते एंड, uh, बढ़िया मतलब चीज हो गई ईस्ट बंगाल के लिए। 12 साल से without a trophy and finally एक सुपर कप मिल गया, तो you got to give that to Carles Cuadrat. And plus Durand Cup के फाइनल तक भी लेके गए ईस्ट बंगाल को पिछले सीजन। आपको पता है रेफरी के again controversial decisions and that was such a big game of course because derby थी पिछले साल की Durand Cup final between Mohun Bagan and East Bengal, but East Bengal ended up on the losing side in that one.
तो ये दो चीज़ें जो है उन्होंने उनकी हाईलाइट्स रही as his stint as East Bengal manager. लेकिन हाँ यार, मतलब इतने सारे बढ़िया आप साइनिंग्स करने के बाद अगर आप एक्सपेक्ट करते हो कि यार पहले तीन मैचेस आप हार जाओ, ऐसा भी नहीं कि एक मैच भी ड्रॉ किया, तो यार ऑफ कोर्स क्लब का हाल काफ़ी बुरा है and of course the powers that be are going to get impatient because results तो आने चाहिए with the kind of signings, right? So यार आपको क्या लगता है इन तीनों सिचुएशंस के बारे में मुझे बताइए। See you in my next video.